वैसे तो हमारे प्रद्वी पर अनेक प्रकार के खुबसूरत जीव पाय जाते हैं मगर आज हम आपको दुनिया का सबसे खुबसूरत जीव यानि कि वाय टैनिमल के बारे में बताने वाले हैं जोने आपने अब तक नहीं देखा होगा और एक बार देखने के बाद आप जरूर सोचेंगे कि वाउ कितना खुबसूरत है ये पिकॉक आप मोर के बारे में तो जानते ही होंगे क्योंकि हमारे देश के राष्टे पक्षी भी है और ये अपने सुनहरे और खूपसूरत पंक के लिए काफी मशूर है सोचिए दोस्तों यदि मोर का पंक सफेद हो जाए तो क्या होगा अपने जीवन में आज तक कभी सफेद मोर आपने नहीं देखा होगा तो आज देख लीजिए सफेद मोर देखने में काफी खूपसूरत दिखाई देते हैं और इसी कारण लोग इने देखने के लिए काफी दूर दूर से आते हैं और इनकी खुफसूरती में चार चान तब लग जाता है जब ये नर्त्य कर रही होते हैं सफेद मूर देखने में पूरी तरह दूद की तरह सफेद होते हैं दोस्तों अगर बात मगरमच की की जाए तो इतने खतनाग और ड्रावने होते हैं कि लोग उनके पास जाना तो दूर उनको देखने से ही दर जाते हैं मगर क्या आपने अपने जीवन में कभी सफेद मगरमच को देखा है सफेद मगरमच के प्रजाती काफी दो लव है पूरी दुनिया में मातर सौ के आसपास ही सफेद मगरमच पाए जाते हैं इस तरह के सफेद मगरमच को ऐलबिनो मगरमच भी कहा जाता है वैसे तो ऐलबिनो एक जनेटिक बिमारी है जिसमें तवचा और बाल पूरी तरह सफेद हो जाते हैं यदि इनकी तुलना दूसरे तरह के मगरमच से करें तो उनकी तवचा काफी मोटी और सक्त होती है मगर एल्बिनो मगरमच की तवचा मुलायम होती है जिसे शिकारी आसानी से इन्हें जखमत दे देते हैं इनकी तवचा इतनी कुमल होती है कि अधिक धूप लगने पर इनकी तवचा जल जाती है ये सब जानने के बाद आप समझ गए होंगे कि अल्बिनो मगरमच प्रकरती में नहीं रह सकते और इसी कारण अधिक तर ये चड़िया घर में ही देखने को मिलते हैं और ये तने खूपसूरत और मनुहर देखते हैं कि लोग इने देखने के लिए चड़िया घर में जाते हैं वाइट लाइन। आपने अपने जिवन में जंगल का राजा मगर शायद ही आपने सफेद शेरों को देखा होगा यह जन्धा काफी दूलब होते हैं सफने शेर बाक दो चमवे उतने घा तक नहीं होते यह दिकाश्ट एच चोटे जानवरों का शिकार करते हैं आप शायदिये नहीं जानते होंगे कि जब सफेर शेर का बच्चा पैदा होता है तो वो अंधा होता है और करीब तीन साल तक अपनी माँ पर निर्भर रहता है इसी कारण सफेर शेर पूरी दुनिया में खत्म हो रही है और एक सर्वे के अनुसार 2018 में हमारी दुनिया में ऐसा इंसान होगा जो सांपों से लगाव रखता होगा और वो उनके करीब जाने की हिर्मत रखता होगा क्योंकि सांप जैसे खतनाक जीव से सभी लोग दूरी बना करते हैं मगर आपने सफेर सांप नहीं देखा होगा सफेर सांप देखने में इतना खूपसूरत होता है कि कोई से देखने के बाद इसके पार जाए बिना नहीं रह सकता मगर आप ऐसी गलती कभी मत करिएगा क्योंकि साप सफेद हो या काला वो आपकी मौत का कारण बन सकता है बैसे तो सफेद साप भी काफी कम पाय जाते हैं और आपे नहीं आसानी से नहीं देख सकते हैं जंगल का सबसे खतनाक शिकारियों में टाइगर का नाम सबसे उपर आता है इस सरीर से भारी-भार कम होते हैं जो देखने में काफी भयानक दिखाई देते हैं मगर क्या हो किधी टाइगर पूरी तरह सफेद हो जाए दोस्तों हमारे जंगर में सफ़े टाइगर पाए जाते हैं मगर ये काफी दुरलब होते हैं और कभी-कभी ही देखने को मिलते हैं यदि इनकी शारेविक विशेषता की बात करें तो ये बाक्री टाइगर के मुकाबले उतने बलवान नहीं होते हैं और इसी करण के शिकार करने में उतने सक्षम नहीं होते हैं दोस्तों यदि आपको सफ़े टाइगर देखना है तो आपको चुड़िया घर जाना होगा क्योंकि ये वहीं पर देखने को मिलती हैं दुनिया के सबसे लंबे जीव में शुमार जराफ को तो आपने देखाई होगा जो अपने शरीर पर खूबसूरत धारियों के लिए जाना जाता है लेकिन क्या हो यदि जराफ का शरीर पूरी तरस सफेद हो जाए दोस्तों सफेद जराफ पहली बार नौथ इस्टर्ण में पाया गया ये जराफ काफी अलग दिखाई देते हैं और इसी कारण बाकी जराफ इसे अपने आसपास आने नहीं देते हैं मगर सबसे दुख की बात ये है कि कुछ शिकारी आदम्यों ने इसे मार डाला और सफेद जराफ इस दुनिया से अलविदा हो गए आपको क्या लगता है कि ये सही हुआ कमेंट करके जरूर बताईएगा हाथी तो आपने बहुत देखे होंगे जो काफी विशाल और डरावने होते हैं मगर क्या कभी आप सोच सकते हैं कि कोई हाथी बहुत खूबसूरत दिखाए दे सकता है दोस्तों हमारी प्रत्वी पर सफेद हाथियों की प्रजाती भी पाए जाती है जो देखने में काफी खूबसूरत दिखाए देते हैं मगर इनकी प्रजाती भी धिरे-धिरे खत्म होती जा रही है और मात्र कोछी संख्या में ये हमारे प्रत्वी पर बची है दोस्तों आज की वीडियो में आपने अनेक ऐसे जानवरों को देखा जो सभी जानवरों से काफे अलग दिखाए देते हैं मगर क्या आप जानते हैं कि कुछ जानवर आखे सफेद क्यासे होते हैं असल में जीवों के शरी के अंदर मेलरी नाम का पदार पाए जाता है जिसके कारण जीवों की तुचा का रंग बनता है यदि इसी की कमी शरी में हो जाती है तो हमारी तोचास सफेद हो जाती है आपको कौन सा जीव सबसे खुबसूरत लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चनल सकाइप इडिया को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भोलेगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही गुड़ बाई बाई बाई